है ब्रीबन मैं मैंन पांडे आप लोग आपनी यूटूब चैनल में हार्दिक शौगत और अविननदन करता हूं मैं आसा करता हूं कि आप लोग स्वस्त होंगे मस्त होंगे आज मैं काफी दिनों बाद वीडियो ले करके उपस्तित हो रहा हूं आप लोगों के समक्ष जो य इसे मैं क्प्प्यूटर में जो एक प्रैक्टिकल खोड्य मेरत जुद्स लिए वो चीटर करते हो हएं या इसे क्रम में मैं आज का वीडियो ले करके आया हूं और अब्धी आपको मैं बता दूंकि कि जो वेसिक में नोटपैड यह से पढ़ाने का क्या मोटिव होता है नोटपैड एक mostly file editing के लिए इसको यूज किया जाता है एक text document होता है जिसका file extension .txt होता है और इसमें हम mostly text editing work करते हैं टेक्स्ट के editing के लिए एक बहुत ही अच्छा window माना जाता है एक basic window है इसमें बहुत ज्यादा formatting मगरा हम नहीं कर सकते बड़ typing का work हम इसमें अच्छे से कर लेते हैं और basic में typing work करना मतलब keyword से आपको काम करना है यदि आप notepad में अच्छे से typing कर ले और यदि हम drawing बना रहे हैं mouse से mouse के माध्यम से हम कोई भी object क्रियेट कर रहे हैं कोई drawing क्रियेट कर रहे हैं तो हमको mouse पे अच्छे से work करना आ जाएगा mouse पर command हो जाएगा और mouse और keyboard जो है basic input device है जिसके बीना आप computer को handle नहीं कर सकते इसके बारे में आपको अच्छे से जानकारी होना जरूरी है इसलिए notepad और pen पर हम pressure डालते हैं और इसके बारे में आपको बताते हैं वैसे pen वगरा में drawing का work कर सकते हैं हम photos को scan करके उसको cut वगरा करके हम normal सी photo भी बना सकते हैं जैसा नहीं है कि pen का कोई use ही नहीं है इसमें हम drawing उगरा कर लेते हैं तो basic में अगर आपको drawing करना है कोई भी normal work करना है photo इत्याद से related तो pen में आप आसानी से कर सकते हैं जैसा कि मैंने आप से पिछे भी बताया हुआ है कि इसमें मेरे इस channel पर आपको जितनी भी video मिलेंगी वह step by step मिलेंगी यदि किसी भी course के अंतरगतम उसको ले रहे हैं तो जैसे यह basic courses में practical classes चल रहे हैं इसके पहले हमारे basic courses में मैंने zero level से history से ले करके computer में theoretical classes प्रवाइड क नहीं है और आप computer सीखना चाते हैं तो यह channel आपके लिए काफी useful होने वाला है और इस पर आपको video जो मिल रही है step by step और deeply मिल रही है जैसे किसी institute में आप किसी भी computer center में आप बैठके पढ़ेंगे उस तरीके की आपको पढ़ाई यहां मिल रही है आप लोग को यह मालूम है यदि नहीं है तो मैं बता दूँ आप लोगो को कि हमारा computer institute चलता है किर्थी computer institute the college of IT के नाम से और यह UP के कई जिलो में चलता है मैं फसलिए UP से बिलॉंग करता हूँ UP में आयोध्या एक बहुत ही popular city है भगवान राम की जन्मस्थली है यही मेरा district है जहां हमारा किर्थी computer institute the college of IT का head office है और यहां से अलग-अलग district में हमारी कई सारी साखाएं चलती है वैसे हमारा home district बस्ती district है और हमारी साखाएं कई सारे district में फैली हुई है और कई सारे ब्रांचे चल रहे हैं और हमारी संसा UP में 17 एयर से रन कर रहा है तो यदि आपको कोई भी offline classes की आव सकता है त contact करने के लिए description में contact number है mail है वहां से आप हमको सुचित कर सकते हैं हमसे contact कर सकते हैं और यदि आपको free of cast में computer का complete knowledge चाहिए तो आप मेरे channel पर बने रहे हैं मेरे channel को आप subscribe कर लें और यहां अगर videos आपको अच्छी लग रही है knowledgeable लग रही है तो आप उसे like करें और अपने friends के पास जरूर शेयर करें तो आज का जो मेरा topic है MS print मैं आपको MS print के बारे में आज deeply बताऊंगा तो चलते हैं computer screen पर और print को हम deeply पढ़ते हैं computer screen पर जाने से पहले एक बार मैं जरूर कहूंगा आपसे कि यदि आपको चैनल आपके लिए knowledgeable channel आपको लग रहा है आपको technical knowledge provide कर रहा और notification सबसे पहले प्राप्ट करने के लिए bell icon को आप जरूर प्रेस कर लें तो चलिए चलते हैं computer screen पर और print को deeply zero level से समझते हैं हाई गाईज हम आज चुके हैं अपने computer screen पर जैसा कि मैंने भी आप लोग को बताया कि आज का मेरा topic है MS print MS print हम क्यों कहते हैं because Microsoft Corporation के अंत्रगत Windows operating system है और Windows operating system के अंत्रगत PENT application हम पढ़ते हैं तो इसके नाते से हम इसको MS PENT कह सकते हैं अब हम PENT को zero level से आपको बताएंगे PENT open कहा से होता है PENT जो application एक picture application है जिसमें हम drawing cover करते हैं इसे width map image भी कहा जाता है तो उसको हम कैसे open करते हैं उसका file name क्या है extension क्या है उसके part of window क्या है ये सारी चीजों को हम deeply समझते हैं पिछली classes मेरी जो notepad पे थी practical classes जिसने भी ना देखा हो उसे देख लेंगे तो आपको खासा मदद कंप्यूटर को zero level से पढ़ने में और समझने में तो चलिए PENT को open करके देखते हैं हम यहां start button पर जाएंगे जिसे window button भी कहा जाता है यहां पर हम click कर देंगे और यह आपके जो program की list आ गई all programs की list आ गई कुछ इसमें most recent जिसको हमने use किया हुआ है वो applications यहां दिख रहे हैं हम scroll bar में जो elevator उसको drag करते हुए नीचे आ जाएंगे हम keyboard के द्वारा arrow keys के माध्यम से भी आ सकते थे बट हमने elevator को drag किया और यहां हम आ गए windows accessories पर यहां हम click करेंगे इसमें आप देखें एक point बना हुआ है triangle point है इस पर हम click करते हैं तो एक drop down list आती है जिसमें paint है notepad आप पढ open करते हैं क्लिक किया paint application जो है वह आपके सामने open हो करके आ गया अगर हम accessories से जा करके open नहीं करना चाहते हैं या हम accessories नहीं मिल पा रहा है तो हम यह start button के right side में जिसे हम window की कहते है उसके right side में search का आपको point दिख रहा है search point दिख रहा इस पर आप click कर देंगे तो यहां सर्च करन तो उससे related वो search करके आपको दे देता और यहां से भी आप open कर सकते हैं तो open करना आपने जाना Microsoft का window 10 हम use कर रहे हैं उसके अंतरगत हम paint को पढ़ेंगे और समझेंगे थोड़ा सा अगर कोई पुराना version पढ़ रहा है या advance में 11 उगरा पढ़ रहा है तो थोड़े बहुत changes मि ज्यादा कुछ नहीं हम step by step सारी चीज़ों को समझते हैं आप देख पा रहे हैं paint का application आपके सामने open होकर के आ गया है paint जो हम application पढ़ने जा रहे हैं इसका एक दूसरा नाम भी है जिसे हम wit map image कहते हैं wit map image और इसका file extension है जो file की पहचान के लिए होता है .bmp हलाकि इसमें .bmp में भी file save होती है .png में भी save होती है .jpg में भी होती है .zip में भी होती है कई सारे format में file को हम save करते हैं paint का जो file extension होता है .bmp होता है और इसका file name wit map image होता है अब हम देखेंगे सबसे उपर जो पट्टी है जिसे हम title बार कहते हैं हमने notepad में भी आपको deeply बताया हुआ था कि title बार इसे हम क्यों कहते हैं because जो भी application हम use करते हैं उसका सीरसक यहां present होता है इसलिसको हम title बार करते हैं title बार के left corner पे control menu box या उस application का icon होता है जिस application को हम use कर रहे होते हैं आप देखें यहां एक paint का symbol बना हुआ icon बना हुआ अगर इस icon पर हम click करते हैं तो एक drop down list आ जाती है एक छोटी सी list आ जाती है जिसमें कुछ important tools है important options हैं जिसके द्वारा हम अपने paint application पर command कर सकते हैं it means इससे हम controlling का work करते हैं इसलिए इसको हम control menu box भी कह सकते हैं आप देख पारेज में कुछ six options है restore, move, size, minimize, maximize and close जिसमें से कुछी चीजे highlight है because अभी हम maximize position में हैं तो इसको हम restore कर सकते हैं यहां click करेंगे यह का हम alt space bar के माध्यम से भी कर सकते हैं हम यहां से move करना चाहें तो हम keywords के माध्यम से movement कर सकते हैं हम enter करके उसको set कर लेंगे alt space bar करके हम फिर से ले आएंगे resizing अगर हम करना चाहें तो आसानी से कर सकते हैं इसके बारे मैं मैंने पिछले वीडियो में बहुत ही डीपली बताया हुआ है तो जिसे नॉलिज ना हूँ वहां से जा करके चेक कर ले हम maximize करके आजाते हैं तो जो title बार होता है उसके left corner पे control menu box या उस application का icon होता है जिस application को हम use कर रहे होते हैं जेस्ट बगल में आप देख पा रहे हैं undo, redo, save and open ये कुछ options दिख रहे हैं जिसे हम quick access toolbar भी कहते हैं जो कि आपके title बार पर वो show हो रहा है जबकि इसकी exact positioning जो है वो ribbon के ऊपर है above the ribbon and below the ribbon यहां से अगर हम right ट्लिक करें so quick access toolbar, reload the ribbon कर लेंगे तो नीचे आ जाएगा इस तरह से हम इसको उपर नीचे setup कर सकते हैं आप देख पा रहे हैं title बार पर जो application open है pent application हमने open कर रखा है उसका icon and pent application का name आ रहा है अभी आप देख पा रहे हैं यहां लिखा हुआ है untitled मतलब इसमें आपने कोई भी title नहीं दिया है मतलब अपने इस picture file का कोई भी नाम आपने नहीं दिया हुआ है तो left corner पे आपका जो भी application open है उसका icon and document name and right corner पे minimize, maximize और restore and close यह तीन option होते हैं जिसे control tools कहते हैं इसके द्वारा हम complete controlling कर सकते हैं अपने window का जिसे हम minimize कर सकते हैं, maximize कर सकते हैं, restore कर सकते हैं and close भी कर सकते हैं यहीं करना चाहते हैं तो साइद आपके समझ में आया होगा इसे हम title बार कहते हैं अगर हम यहीं click करें right click और quick access tool bar को above the ribbon कर दें तो जो की अभी आपको वेलो में दिख रहा है हम above करेंगे, फिर आपके title बार पेस की positioning हो जाएगी जस नीचे आप देख पा रहे हैं, जहाँ पर file, home, view and last में आपको एक help का symbol मिल रहा है इस पटिका को हम menu bar बोलते हैं यह menu bar है, इसके अंतरगती सारे options होते हैं सारे features होते हैं, print के जिस भी application को आप use कर रहे हैं, menu bar के अंतरगती सारे features available होते हैं उस application के जिसमें से आप देख पा रहे हैं, starting में file है और last में help है, help आपका symbolic है file, home, view and help यह आपका menu bar है और menu bar के जो options हैं, जैसे home पर यहाँ selection है और home के options यहाँ symbolic तरीके से दिख रहे हैं तो इस पट्टी को हम ribbon कहते हैं ribbon चोड़ाई इसकी थोड़ी सी ज़्यादा होती है इसलिए आप इसको ribbon कह सकते हैं इसे ribbon कहा जाएगा अगर आपको कोई भी doubt हो तो आप यहाँ से control F1 करेंगे तो आपका जो ribbon है वो minimize हो जाएगा and या hide हो जाएगा अगर हम control F1 फिर से करते हैं तो यह so हो जाएगा आप देखें यहाँ लिखा है minimize the ribbon यहीं क्लिक करेंगे तो ribbon आपका minimize हो जाएगा इसे हम बार ना कहके इसे हम ribbon बोलते हैं ribbon मतलब होता फीता जिसकी चोड़ाई थोड़ा ज़्यादा होती है पट्टी से इसले इसको हम ribbon कहते हैं और इसमें जो menu है menu के जो options है वो symbols में so होते हैं और आप ध्यान दे रहे होंगे यह जो ribbon available है उसमें एक हलकी line दे करके अलग-अलग tab को divide किया गया हुआ है जैसे clipboard tab है image tab है tools tab है shapes tab है आपका colors tab है इस तरह से अलग-अलग tab में उसको divide किया गया हुआ है हम एक-एक को आसद पढ़ेंगे अभी हम part of window समझ रहे हैं जैसा कि आपने देखा सबसे उपर title बार है quick access tool बार है just नीचे आपने देखा menu बार और menu बार में menu के जो options है symbols में जहां आपको मिल रहे हैं उसे हम ribbon करते हैं नीचे आएंगे तो यह आपका horizontal ruler है और left side में आप देखेंगे तो यह vertical ruler है जो indicate करता है कि आपका जो cursor है वो कितने pixels और कितने जो भी हम unit चुनके रखते हैं चाहे वो inches हो pixels हो, mm हो कुछ भी जो भी unit हमें आप चुनके रखते हैं ruler उसी unit को show करता है और जब हम cursor को move करते हैं वर के रिया पर तो वहाँ एक red line के माद्यम से vertically and horizontally आपको यह show करता रहता है आप देख पा रहे होंगे यह red color की जो lining है इधर भी आपको यह red color की lining मिल रही है जब हम cursor को move करते हैं तो यह वहाँ कहा moment है कितने pixels पर या कितने mm पर या कितने inches पर हम available है वो show करता रहता है और नीचे status bar पर यहाँ आपको pointer के माद्यम से बताता हूँ यहाँ जो cursor point बना इसके बगल में अभी आप देखिएगा तो यहाँ आपको कितने pixels पर move हो रहा है वो show कर रहा है जिस पट्टी पर यह show हो रहा है उसे हम status bar करते हैं तो आपने देखा यह आपका horizontal ruler है और यह आपका vertical ruler है और यह आपका work area है यह picture file है जिस पर हमको picture create करनी है या object बनाना है या graphics या drawing करनी है तो यह picture file है आपकी यहाँ picture create करने का work करते हैं right side में आप देखेंगे यह scroll bar है इसको हम vertical scroll bar बोलते हैं यहाँ आप देखें तो यह elevator है जिससे हम elevate कर सकते हैं जो hidden आपके drawings हैं या pictures हैं उसको हम देख सकते हैं down में आप देखेंगे यह आपका horizontal scroll bar है जिसमें यह elevator है इसको हम move कर रहे हैं अभी आपके paste पर आपके file पर जो work area उस पर हमने कोई भी drawing नहीं की हुई है और हमारा कोई भी drawing छिपा नहीं हुआ है इसलिए आपका जो यह elevator है complete scroll bar पर यह so हो रहा है जैसे जैसे hidden होता जाएगा या zooming हम बढ़ाएंगे तो यह elevator छोटा होता जाएगा और movement करके दिखाएगा down में आप देख पा रहे हैं जैसा कि भी मैंने बताया यह status bar है जहाँ पर आपको page की size अगरा पता चल रही है और right side में आपको zoom so कर रहा है जहाँ minimum zoom 12.5% and maximum zoom 800 होता है आप देखेंगे यहाँ से zoom indicator को हम पकड़ेंगे और maximize की तरफ ले जाएंगे तो यहाँ पर unit so हो रही है 800% यह maximum zoom होता है यहाँ पर और अगर इसको हम minimum की तरफ लाएंगे तो 12.5% यह आपका minimum zoom है जो की हम यहाँ से बढ़ा सकते है normal size आपका 100% होता है और सबसे नीचे task bar होता है जो आपको main window से ही available मिलता है जिसे आप desktop कहते हैं वहाँ पर से ही आपको task bar मिलता है किसी भी task पे जाना है या हम multitask कर रहे हैं तो हमारा task वार ही show करता है कि हम कहां कहां work कर रहे हैं साइद आपको part of window समझ में आया होगा अब हम सबसे पहला जो menu option है file उसे हम समझते हैं हम इन सारे options को step by step करके धिरे धिरे बताएंगे बट हम चलेंगे systematic ढंग से ही तो अभी हम क्या करते हैं ऐसे ही कुछ हम drawing यह create कर लेते हैं जिससे हमारा जो picture file है वो blank ना रहे जिससे आप page भी कहते हैं बट यहां picture file उसको कह सकते हैं इस file में हम pictures create करते हैं या drawing create करते हैं तो file में हम आएंगे और file पर click करते हैं तो हमें एक drop down list आती है उस drop down list में आप देखें new, open, save, save as, print, from scanner और camera, send in email, set as desktop background, properties, about pen and exit यह options आपको मिल रहे हैं step by step इसको हम समझेंगे हमने पिछली classes में notepad में भी मिले थे file में जिसमें हमने आपको सारी चीज़ें step by step बताई हुई थी उसी तरीके से यहां भी है उसको भी हम समझेंगे side में आप देख पा रहे है recent pictures recent pictures का मतलब क्या है यादि आपने कुछ भी बना करके save किया हुआ latest तो वो यहां पर so कर जाएगा बट अभी ऐसा कुछ है नहीं so यहां पर नहीं दिखाई दे रहा है new आप देखे new पर हम आते हैं जैसे ही आपको लिखा हुआ मिल रहा है new control प्लस N ये इसका keyboard shortcut है जहां से हम smart work कर सकते हैं नीचे लिखा है create a new picture यहां से हमें एक नई picture ला सकते हैं it means यहां पर जो हमने picture बनाई हुई है या हमने कोई भी save create किया हुआ है इस save को हम हटाना चाहते हैं हमें एक नई file लेना चाहते हैं नई picture file लेना चाहते हैं तो हम यह आपर new कर देते हैं और यह जो हमने save बनाया हुआ है, create किया हुआ है इसको हमने save नहीं किया है तो यह पूछ रहा है, do you want to save change to untitled क्या जो विदा title का matter है इसमें आपने कोई भी title नहीं दिया हुआ है, इस file को आपने कोई file name नहीं दिया हुआ है उसको आप save change करना चाते हैं, यदि save करना चाते हैं, तो आप save पर click करें नहीं करना चाते हैं, बंद करना चाते हैं तो don't save कर दें, और अगर आपको इस पर work करना है, तो आप cancel कर दें अभी हम इसको क्या करते हैं, don't save और हमारे सामने एक blank picture file आ गई, तो new से हम एक नई file लाते हैं open से हम क्या करते हैं जो exiting file है जो pictures हमने बना करके save कर रखी हैं उसको हम यहां से open कर सकते हैं जब हम open पर click करेंगे तो एक dialogue open हो करके आगा कोई others नाम से एक file बनाया हुआ है इस पर हम open करते हैं यहां आते हैं देख रहे हैं आप कुछ pictures बनाई हुई हैं तो आपके सामने present है तो picture file others नाम से है तो इस तरह से हम कोई भी saved file को open कर सकते हैं आप देख पा रहे हैं recent picture में जो latest हमने भी open किया है वो file यहां पर दिख रही है फिर हम new कर देते हैं चुकि file पहले से save है तो new करने पर यह save करने के लिए नहीं मांगेगा नीचे हम आ जाते हैं save अगर हमने कुछ भी बनाया हुआ है कोई भी यहां पर picture create की है और अब हम इसको save करना चाहेंगे तो file पर जाएंगे और save option है जिसका shortcut होता है control प्लस S यहां क्लिक करेंगे तो एक dialogue आ जाएगा एक document window आ जाएगी जिसमें आप से पूछ रहा है यह file name आप क्या देना चाह रहे हैं और जो save type है वो हम यह 24 bit bitmap को select करते हैं अगर हम करना चाहें तो नहीं हम PNG में भी save कर सकते थे और हम यहां से title name डाल देते हैं हमने यहां लिख दिया KCI KCI Tally Specialist मेरा चैनल है और KCI से किर्थी Computer Institute हमारे institution का नाम है सो मैंने यहां KCI file name दे दिया और हम यहां इस पर save पर click करेंगे और आपकी file KCI नाम से save हो जाएगी आपका यह picture आप देखें इस पीस ही pictures में जाएगा यह save हो जाएगा यहां से अब आप देखें title में KCI लिख करके आ गया it means मेरे picture file का नाम KCI हो गया अब हम क्या करते हैं यहां से new कर लेते हैं फिर हम आपको open करके दिखाते हैं यहां हम recent से open कर सकते हैं बटम यहां open पे चले जाते हैं और यहां से आप search करेंगे आप direct file name भी देदेंगे तो भी मिल जाएगा नहीं तो हम नीचे आ करके KCI अब देखें यहां पर KCI लिखा करी थी वह आपकी यहां present हो गई तो इस तरह से आप file को save कर सकते हैं अगर इसी file को हम किसी other name से save करना चाते हैं या other extension में save करना चाते हैं तो हम save as पर करेंगे दोबारा save करना चाते हैं तो आप देखें अभी तक मैंने withmap format में किया था अगर हम web पर file को भीजना चाते हैं य pg pictures में कर सकते हैं जिफ picture में कर सकते हैं तो यहां से हम कुछ भी जैसे हम png करना चाते हैं तो हम png ले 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 और file को यहां kci1 कर देते हैं और इसको हम save कर देते हैं आप देखें title change हो गया हमारा जो file था kci1 के name से दोबारा save हो गया और इसका extension भी change हो गया है save as के माध्यम से अगला option है print आपने देखा कि print पर आते ही कई सारे options हमारे सामने आ गए जिसमें पहला print है दूसरा page setup है तीसरा preview है यदि हमें ये cloud print करना है जो cloud shape मैंने बनाया हुआ है तो हम सबसे पहले preview देख लेते हैं कि हमारा cloud कहां आ रहा है अभी हमारा जो orientation है orientation मतलब जो page का View है वो आपका Width wise है जिसको हम landscape बोलते है Patriot में다al wise होता है जिसमें height ज्यादा होती है और width कम होता है और landiscape style में width ज्यादा होती हो और height कम होता है यहां से हम चाहें तो यहीं से page की setting करके यहीं से print कर सकते हैं यहीं से प्रिव्यू को यहीं से close भी कर सकते हैं, अब हम देखेंगे, यदि हमें page setup करना है, तो हम यहां से page की setting करते हैं, यहां हम देख लेंगे, यहां पर previews हो रहा है आपका, जो भी image है, उसको यहां से indicate किया जा रहा है, page का जो size है, वो letter size लगा हुआ है, हम चाहें तो page size यहां से change कर सकते हैं, a4 size भी हम कर सकते हैं, या letter size, जो default size है, लेटर size है, आप देख रहे हैं, default रेलिका है, मतलब जो भी driver है, आपके printer का, वो यहां पर default लगा हुआ है, orientation में patrate करेंगे, तो height ज्यादा हो जाएगी, width कम हो जाएगा, और landscape करेंगे, तो width ज्यादा हो जाएगी, height कम ह जाएगा, तो जैसा आपका picture हो, उस हिसाब से आपने page का orientation सेट कर लेंगे, यहाँ पर आपको margins हो कर रहा है, left margin, margin मतलब जो आपका space छोड़ा जाता है, चारो तरफ, जिससे आपकी कोई भी picture कटे नहीं, और आपकी picture, जिससे अगर paper हम लगा रहे हैं, printer में, यादी paper हो करके आजाए, तो यहाँ पर हम margin को कम जादा कर सकते हैं, तो आप देख पा रहे हैं, margin जो inches में है, उसको हमने left में 0.75 करा है, top में 1 कर दिया है, right में 0.75 किया और bottom में 0.75 किया है, यह अपने according जैसे आपको करना है, उस तरह से आप कर सकते हैं, centring में देखिए हैं, हमारा चुप picture है, वो हमारे paste पे नहीं आ रहा है, किसी कारण बस, तो यहाँ से उसकी centring हम horizontally and vertically कर सकते हैं, अगर हम horizontal से देखें, तो horizontal से इसका so ही कर रहा है, vertically करेंगे तो वीच में, vertical format में, दोनों तरफ आप देख पा रहा है, इधर भी space चुट गया और इधर भी, तो vertically and horizontally set हो ग करते हैं, fit पर आते हैं, अभी देखे, fit पर भी आने के बाद ये cut रहा है, because two by one लिखा हुआ है, तो हम क्या करते हैं, one by one कर देंगे, तो पूरा matter आपको so कर जाएगा, और हम यहाँ से vertically हंटा देते हैं, horizontally भी चाहें तो हंटा दें, because हमने fit कर रहा है, और इसे हम portrait कर लेते ह हैं, और यहाँ से हम ok कर लेते हैं, तो यह हो गया हमारा paste startup, अब हम चाहे तो इसको print निकाल सकते हैं, यदि हम print पर click कर दें, तो matter हमारा print हो जाएगा, यह देखे, print के लिए आ गया, और send to one note, 2007 क्यों लिखा है, क्योंकि यदि आपके computer में printer नहीं लगा हुआ है, और यदि आप MS Office यूज़ करते हैं, तो उसके साथ one note, आपका Microsoft one note एक application आता है, जो printing के लिए होता है, जो उसका driver by default installed हो जाता है, जिससे आपका कोई भी page setup करने में, या कोई भी print के options को करने में असुविधार नहीं होती है, वो उसको completely driver available हो जाता है, तो यहाँ से हम जितने भी pages हमको लेने हैं, हम page range set कर सकते हैं, preference में जाकर कि इसकी setting वगरा को हम चेक कर सकते हैं, printer नहीं मिल रहा है, तो printer find करना यहाँ से कर सकते हैं, जितनी copies निकालनी यहाँ पर जाते हैं, बढ़ा लेते हैं, इसको गटा बढ़ा करके हम कर लेते हैं, और यहाँ से print पर click कर देंगे, तो matter printer print हो जाएगा, बट हमें printer लगा नहीं है, तो हमें print नहीं करना, हमें आसे cancel करके आजाते हैं, सायथ print आपके समझ में आया होगा, आगे आप देखें, लिखा है from scanner और camera, अगर हमें कोई भी drawing या कोई भी picture या कोई भी photo हमें scanner और camera से लेना है, normally हमें photo cut करके बनाना, यदि हम हमें और कोई application नहीं मालूम है, हमें pen ठीक हो लाता है, तो हम pen से normal work कर सकते हैं, photo अगरा थोड़ा बहुत हम work कर सकते हैं, विकाज इसमें cropping अगरा करने का option है, तो हम क्या करते हैं, यहां अगर camera या scanner लगाते हैं, तो from scanner और camera highlight हो जाएगा, और यहां से हम उसको ले सकते हैं यहां आप देख पा रहे हैं, send in email, यदि यह image आपको या picture आपको send करना है, mail भीजना है, server पे तो हम यहां से mail कर सकते हैं, अभी हम offline है, इसलिए हम यहां से mail करके आपको नहीं दिखा सकते हैं, अगला option है, set as desktop background, यदि यह आपका image आपने बनाया हुआ है, या picture आपने create किय या shapes आपने लिया हुआ है, वो आप अगर आप चाहते हैं कि आपके background पर आजाए, तो यहां से आप कर सकते हैं, fill करतेंगे, तो आपका so हो जाएगा, stress format में, अगर आप tile करेंगे, तो यह छोटी सी में, छोटी छोटी format में आने लगेगी, और अगर आप center कर देंगे, तो beach में आ जाएगा, तो हम fill करके देख लेते हैं, और यहां पर हम minimize करते हैं, तो आप देख पा रहे हैं, desktop पर आपके fill हो करके आगया, हम फिर से चलते हैं, paint में, और इसी को हम क्या करते हैं, यहां से, अगर हम tile कर देते हैं, तो फिर आप देखेंगे कैसे हो जाएगा, minimize करें मतलब आपके टेक्स्टॉप स्क्रीन के वीच में मिलेगा हम यहां से जाते हैं वैकर के पेंट में तो इस तरह से अपने द्वारा बनाए गई पिक्चर को या अब्जेक्ट को हम अपने डेक्स्टॉप वैग्राउंड पर सेट कर सकते हैं अगला है प्रपर्टीज में आप यहां तक कि अपने हम इस कलर बॉक्स उगरा को हम ब्लैक एंड वाइट भी कर सकते हैं आप देख पारें कलर में है और पेज का हाइट बेटते हैं सब हम सेट कर सकते हैं तो अभी हम इसको क्या कर रहे हैं ब्लैक एंड वाइट करके ओकी करते हैं आप देखेंगे आपको य में हो जाएगा बट आपका जो image है वो color में नहीं होगा अब इसमें हमको color भरना है तो हम दिरे-दिरे करके color fill कर सकते हैं इसको हम zooming कर लें और हम इसमें अच्छी सी design create कर सकते हैं आगे हम देखते हैं about pen यहां से हमको pen के बारे में जानकारी मिलेगी कि जो pen हम use कर रहे हैं मैंने अभी आपसे कहा था कि हम ms pen आज आपको पढ़ाएंगे ms pen हमने इसले कहा था because microsoft windows जो operating system हम use कर रहें windows 10 वो microsoft company का operating system है microsoft corporation का operating system है और उसके अंतरगत आप pen को use कर रहे हैं तो उसका complete detail आपके सामने present हो जाएगा last option आप देखेंगे यहां पर है exit exit करेंगे तो हम pen application से बाहर आ जाएंगे तो आज हम यहीं आपका finish भी करेंगे इस part में मेरे file का पूरा detail आपको मिला next part में हम देखेंगे आगे इसके continue करेंगे तो वीडियो अगर अच्छी लग रही हो आपको तो इसको आप like कर दें अपने friends के पास share कर दें तो आज की class बस यहीं पर समाप्थ हम कर रहे हैं next day हम आपका part 2 ले करके आएंगे paint में आगे हम जानकारी आपको देंगे वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो इसको आप like करें share करें और चैनल को subscribe जरूर करने मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए thank you जय है